दोस्तों इस वीडियों बताऊंगा कि अगर आपके गैलरी से कोई फोटो वीडियो डाकुमेंट गलती से डिलीट हो जाता है उसे आप कैसे रिकुवर कर सकते हैं कैसे आप वापस ला सकते हैं अगर आप भी चाहते हैं कि हमारे गैलरी से जो भी फोटो जो भी वीडियो जो भी डाकों में डिलीट हुआ है और रिकोवर हो जाए वापस आ जाए तो फिर चलिए वीडियो सुरू करते हैं इसके लिए आपको सबसे पहले गैलरी एप पे क्लिक करके उपन कर लेना है आपको यहां पे कुछ फोटो था जो गलती से डिलीट हो चुका है जिस तरीके से मैं इस धिलीट हो जाता है आपको फोटो यहां से अगर डिलीट हो चुका है और अपको डिलीीट हुए 13 जिन से पहले का है तो इससे रिकोवर कर सकते रिकुर्बर करने के लिए आप फोटो पी इस तरीके से लॉग प्रेस कर लेंगे तो अब इस तरीके दिक कर लिए उसका लाको यह हम नीचे दिखाए दार का अपसन दिखाए दार रिस्टोर पे क्लिक करके आसानी सा पोटो वीडियो डाकूमिंट कर सकते हैं अगर आपके गैलेरी से फोटो डिलीट भी हो चुका है और आपके जो है यहाँ पर रिसाइकल बीन कर लिजे या पर डिलीटेट आइटमस में आपका फोटो वीडियो डाकुमेंट नहीं है रिकोर करने के लिए दूसरा ट्रिक एक है आप देखिए आपके फोन में गूगल फोटो जैब दिखाई देगा वैसे हर स्मार्ट फोन में गूगल फोटो जैब दिया जाता है कंपनी द्वारा अगर नहीं है तो प्ले इस्टो से इस्टाल कर लिजे इसके बाद आपको गू पांड फोटओ पुर्यारी मेंृ न पतलडबन फोटो दिखाई देगा छोब आपके घलरी से डिलीट हो चुका है वह भी फोटो दिखाई देगा मिल जाने किसे में से कLIK लेना वोगा इसकी दोन साइड देखेंगे three dot दिखाए देगा three dot पे click कर लेना होगा उसके आपको download दिखाए देगा download पे click कर लेंगे यह आपको फोटो जै डाउनलोड हो करके gallery में automatic save हो जाएगा आपको मिल जाता है तो अगर आप यहां पर backup आन करके नहीं रखे होंगे google photos में तब आपके google photos में फोटो मिलना थोड़ा मुश्किल है नहीं मिलेगा आपको यहां पर backup अगर आन करना चाहते हैं तो आप यहां पर click करके photo setting प्यार करके बैक पर click कर लेंगे उसक इससे भविस्ति में कोई photo delete होता है तो आपके google photos में मिल जाए अगर नहीं मिलता है तो आपके पास last विकल्प यही है last option यही है आप जो है third party application का यूज करिए आपको play store में आ जाना है search box पे click करके आपको type करना है photo recovery या video recovery आपको type करके search कर लेना है उसके आपको यहां बहु यूज करने वाला हूं डिक्स डीजर photo recovery यहां मैं इसे इंस्टाल भी किया हूं अगर आप भी यूज करना चाहते हैं तो मैं इसका link description में भी दे दिया हूं आप वहां से इंस्टाल कर सकते हैं इंस्टाल कर लेने के बाद आपको open page click करेंगे तो आपके सामने इस तरीके दि कर लिए उसके आपको सामने दिखाए देगा permission के लिए आपको यहां पर go to settings पर click कर लिए उसका आपको यहां आप दिखाए दे रहा है इसके बाद आप यहां से बैक हो जाए यहां आप देख सकते हमार रिकवर कर रहा है यहां पो भी photo दिखाए देगा जो आपके gallery यहां पर google photos में होगा बीच बीच में फोटो दिखाए देगा जो आपके gallery में यहां पर नहीं होगा नया पोटो दिखाए देगा तो आप जान जाएगा कि यही photo मेरा जो है gallery से डिलीट हुगा है आपको यहां पर इस तरीके ध्यान से देख लेना है यहां देख सकते बता भी दि इतना आपका रिकोबर हो चुगा है आपको जैने ध्यान से देख लेना आपको फोटो जो है मिल जाएगा इस तके से आप जो है गैलरी से दिलीट फटो वीडियो डापूमेंट को रिकोबर कर सकते हैं क्यों दोस्तों फार वाचिंग मैं वीडियो